क्या आपको पता है कि ये sambhar और rava dosa मैंने सिर्फ 20 मिनट में बना के तैयार किया है, वो भी बिना किसी सोकिंग एंड फर्मेंटेशन के। चाहे वो ब्रेकफास्ट हो या बच्चों का स्कूल टिफ़िन, अब कुछ भी बनाना मुश्किल नहीं है क्योंकि मैं अपने घर ले आई हूँ गिट्स कंपनी का sambhar and rava dosa premix. Sambhar बनाने के लिए मैंने सबसे पहले गिट्स sambhar मिक्स का एक पैकेट लिया है और उसमें 1200 ml पानी ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और 15 से 20 मिनट पकाएंगे और ये हमारा बहुत ही बढ़िया और टेस्टी sambhar बनकर तैयार हो जाएगा। इसमें ऑलरेडी डीहाइड्रेटेड वेजिटेबल्स डली हुई हैं तो ऊपर से कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके साथ ही साथ हम बनाएंगे rava dosa. इसके लिए गिट्स का rava dosa premix लेना है, उसमें पानी ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है और ये हमारा बहुत ही smooth and silky dosa batter बनके तैयार है। और इसकी खास बात ये है कि ये 100% वेजिटेरियन है और इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर और फ्लेवर्स नहीं है और ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी ठीक रखता है और हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है। बातों बातों में हमने कब डोसा और sambhar बना के तैयार कर लिया हमें पता भी नहीं चला। और ये जो बाकी का प्रीमिक्स बच गया है इसे हम एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख देंगे क्योंकि ये बैटर बाकी बैटर्स की तरह ख़राब नहीं होता है और आप जब चाहें इसे निकाल कर यूज़ कर सकते हैं। और ये डीहाइड्रेटेड फॉर्म में आता है तो इसे आप एक कंटेनर में डालकर स्टोर करके रख सकते हैं। और आप भी ये प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं ऑनलाइन या फिर अपने नियरेस्ट स्टोर पर। थैंक।